दूस्तों साहरा ने उसको के लिए के बहुत ही बड़ी अपडेट आ रहे है तो क्या है इस वीडियो की माध्यम से जो भी है मैं आपको बताना चाहूंगा इससे पहले आप लोग मुरे चल पिने तो सिस्काइब कर लेना दूस्तों बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के सामन तुम यारे सुधामा प्रसाथज जी ने क्या ऐसे बात सुधों के लिए बढ़िया बीर्म माथ भी है और ऑगय क्या है मैं आपको अभी दिखाना चाहूंगा इनका वीडियो तो क्या है मैं आपको सब कुछ दिखाऊंगा तो भाई आप लोग बंद रहेगा क्या वह बड़ी बात है जो कि आप लोग के लिए आगे चल करके प्राब्लम भी हो सकती है तो ऐसा क्या है मैं आपको दिखाना चाहूंगा दूसरी बात की एक 14 करोड निवेसकों का ठाई लाज करोर उपिया सहारा इंडिया में जमाहिम हो गए पैसे के इंतजार में 49 सुस्थ कि मौत हो गई पैसा ठभी करता हो के मौत हो गई एजेंटों की यह पैसा गरीबों का पैसा है देज के मत्वर्ड का पैसा है जिनों ने न पान बेटियों की साधी के लिए पान बच्चों की पढ़ाई के लिए अपने संकट के दीनों के लिए वो पैसा जमा किया था तो ये पैसा नहीं देना चाहते हैं पैसा देना चाहते है और लोग पैसा लेने के लिए नहीं आ रहे हैं गाउं में जो रोपनी डुहनी करने वारी महिलाएं है खेतों में शाहरों में जो जाओं को जाता काम करती है दाई महिलाएं रिक्षा टेंपू ठेला चलाने वाले लोग है फुर पाथी दुकंदार है फिरा जोस्तों आपने सुना यहां तक तो सही है लोग एक गुर्पे इकठा करके सहारा इंडिया में पैसा निवेश किये थे उसके बाद क्या बड़ी अपडेट निकल के सामने आ रहे है एक पाथ लोगों के अंदर डावटे हैं वो सरकार के पोटल के बारे में नहीं जानते हैं वो गाओं के और कस्बे के उस एजेंट के बारे में जानते हैं सहारा इंडिया के जिनके मारफ़त उन्होंने पैसा जमा किया मोहदाय आपके माध्यम से सरकार से हमारी मांग है कि ये पैसा एजेंटों के मारफ़त दिलवाया जाए नहीं उसकों को ये पेट पर लाट पड़ रहा है उनका कई एक हूप उड़ती है जब हो हमसे कहते हैं उनके अंदर हूप उड़ती है फिरा दोसे इस बीडियो के माध्यम से आपने सुना बहुत बंगिया से जिसरे से इन्होंने कहा इसमें से एक बात जो है लोगों के अंदर डाउटे हैं यदि ऐसा हो जाता है तो फिर से जो है धांदली सुरू हो जाएगी पैसा नहीं मिल पाएगा तो जहां तक मैं जानत जो भी हमें अपडेट मिलेंगी तो मैं आपको इंफार्मिशन करूंगा इस बीडियो के माध्यम से वरिशना है जहन